कि वेश्याओं को लाकर खूब मदिरा मांस का उपभोग सारे अनयतिक कार्य करने में कोई भी पाप ऐसा नहीं जो धुन्दकारी से बचा हो और ये पाँच गड़काएं कौन है संक्षेप पे वर्णन करना चाहेंगे ये हमारी पाँच ग्यानेंद्रिया है हम इन्हीं पाँच ग्यानेंद्रियों से फाइफ सेंस ओर्गन्स आख नाख कान जीब ये जो पाँच फाइफ सेंस ओर्गन्स है पाँच ग्यानेंद्रिया इनहीं से सारे पाप होते हैं हमसे हम ही वो धुंदकारी है जो पाँच ज्यानियंद्रियों के वशी भूत होकर जैसे वो धुंदकारी पाँच गड़काओं के वश में होकर दिन रात पाप कर रहा था ऐसे ही हम भी करते हैं मुझ से किसी की निंदा करते हैं, कानों से किसी की चुगली सुनते हैं, आखों से भुरा दृष्य देख लेते हैं, दिन रात इन पांच गड़िकाओं के संसर्ग में हमसे भी पाप हो रहा है, हम धुन्दकारी से अलग नहीं हैं, यह ऐसा नहीं कि धुन्दकारी की कथा हम ही वो दुन्दकारी है तो वो दुन्दकारी पांच गड़िकाओं के वशी भूत होकर दिन रात पाप कर रहा था एक दिन उन गड़िकाओं ने सोचा कि यदि ये ऐसे ही पाप करता रहा चोरी करता रहा तो एक दिन हम भी पकड़े जाएंगे क्योंकि उसने एक दिन राजा के यहां भी पी चोरी कर ली किनके लिए इन गड़िकाओं के लिए हम भी ऐसे अपनी आख को तृप्त करने के लिए अपने कान को तृप्त करने के लिए अपनी ये जो ज्यानेंद्रिया हैं इनकी तृप्ति के लिए बहुत से अधर्म कर जाते हैं जैसे धुन्दकारी कर रहा था उन गड़िकाओं को प्रसंद करने के लिए तृप्त करने के लिए सारे अधर्म करने को तैयार था और एक दिन यही ग्यानेंद्रियां हमें धोका देती हैं ऐसे ही उन पांच गड़िकाओं ने उस धुन्दकारी को यू धोका दिया कि सोचा कि इसने राजा के यहां चोड़ी करी है और इसके साथ साथ हम भी बंध जाएंगे तो क्यों ना इसको मार के यहीं पे गाड़ दिया जाए और धुन्दकारी को एक दिन उन लोगों ने रसी से बांध कर और वो तब भी नहीं मरा मराज जो पापी व्यक्ति होता है न उसको मृत्यू जल्दी नहीं आती आप कभी देखना जिसके जितने जादा पाप होंगे मृत्यू भी वरण नहीं करती जल्दी संत महात्मा ऐसी धीरे से छोड़के चले जाते हैं शरीर दुन्दकारी को बांधा बहुत पीटा मारा उसके प्राण नहीं निकल रहे दुन्दकारी के फिर उन्होंने जल्ती लकडी कोईला लिया और दुन्दकारी के मूँ में भर दिया तब भी प्राण नहीं निकल रहे धुंदकारी के, लगा ये मरेगा कैसे, बांध के पूरा कोई, जलते हुए लकड़ी कोईले को भरके, आंगन में गड़ा खोद के उसमें उसको गाड़ दिया, धुंदकारी को, और गाड़ के जितना वो धन संपत्ती चुड़ा कर लाया थ दुंदकारी पाचो वेश्याओं ने बराबर बाटके चंपत हो गई, भाग गई वहां से, और जैसे ही गोकर्ण जी को पता चला कि हमारे भईया भी देह छोड़ चुके हैं, गोकर्ण जी ने सोचा लाओ, उनका गया में तरपन कर दे, पिंड दान कर दे, गोकर्ण जी न दो रहसिय बताते हैं, एक तो गया जी का महत्व है, ध्यान से सुनियेगा, गया जी का महत्व है, लेकिन श्रीमत भागवत जी का उससे भी बड़ा महत्व है, कि गया जी में पिंड दान करने से मुक्ति अवश्य होती है, फिर आप कहेंगे जुन्द कारी की क्यों नहीं क्यूंकि गया जी में जब भी आप कोई दान तरपड कुछ करते हैं सबसे पहले संकल्प लिया जाता है लेते हैं ना संकल्प पंडिजी कराते फिर बोलते हैं कि आप अपना गोत्र बोलिए पंडिजी बुलवाते गोत्र बुलवाते दुंदकारी का तो वो गोत्र था ही नहीं न? वास्तों में दुंदकारी तो दुंदली का बेटा था ही नहीं दुंदकारी का वो गोत्र नहीं था गोत्र अलग था दुंदकारी का गयाजी में तरपण हुआ लेकिन दुंदकारी की मुक्ती नहीं हुँ लेकिन श्रीमत भागवत जी की इतनी महिमा है कि आपका कोई गोत्र अता पता हो ना पता हो गलत हो सही हो श्रवन मात्र से मुक्ती है तो एक बार हम लोग फिर से कहेंगे श्रीमत भागत महापुरान की जैर और ये गया जी का भी बहुत महत्व है क्यूं है पता है आपको गयासुर नाम का एक असुर था गयासुर नाम का ये गया जी कैसे हैं इन्हों ने तपस्या करी, असुर तो वैसे भी खुब तपस्या करते हैं, तपस्या करके ब्रह्मा जी को प्रसन्य किया और इन्हों ने अनोखा वर्दान मांगा, कि जो मेरे मुख को देख ले, जो मुझे देख ले उसके समस्त पाप समूल नश्ट हो जाए, ब्रह्मा जी ने वर्दान दे दिया तथास्तु क्योंकि इतना तप जो किया था गयासुर ने अब जैसे ही माराज गयासुर को ये वर्दान मिल गया अब तो पापी से पापी लोग भी आते गयासुर का दर्शन कर लेते और तर जाते नर्क पूरा खाली स्वर्ग भर रहा है और लोग दिन रात पाप कर रहे हैं और जान रहे हैं कि पाप कितना भी कर लो उसके दर्शन कर लेंगे सब दुल जाएगा इस तरीके से तो गड़बड होने लगी अब ब्रह्मा जी ने भगवान से कहा कि ये तो गड़बड कर रहा है महराज लोग और पाप कर रहे हैं लोग कहते इधर पाप करो और उधर जाके दर्शन कर लो भगवान ने कहा कि मुझे ही कुछ करना पड़ेगा तो ठाकुर जी ने गयासुर से कहा कि एक काम करो क्योंकि गयासुर भग्त बहुत था तो जब ठाकुर जी उससे कुछ माँगने गए तो उसने कहा मैं दूंगा तो ठाकुर जी ने कहा कि एक काम करो तुम लेट जाओ अपने उपर तुम्हारे उपर ही हम हवन करेंगे यज्यादी करेंगे गयासुर बड़ा राक्षस था वो जानता था मेरा कुछ नहीं बिगणने वाला उसने का ठीक है प्रबू गयासुर लेटा रहा उसके उपर सारे देवी देवताव ने खूब हवन यज्य काफी समय तक किया गयासुर तब भी नहीं उस मृत्यों को प्रा तो हो जाएगा तब गयासुर ने कहा कि भगवाल ठाकुर जी मैं ऐसे नहीं जाने वाला आपको चरण रखने पड़ेंगे और मुझे एक वर्दान देना होगा कि जो भी मेरे इस थल में मेरे इस इस थली पे आएगा उसको आप स्वयम तारोगे जब ठाकुर जी ने चरण रखे गया सुर्पर और वर्दान दिया तभी से यह गया जो है जहां पर आप पिंडदान करते हैं वहां पर यह प्रचलन हो गया कि पिंडदान वहीं होगा और मान्यता हो गई कि यहां पर मोक्षव मिल जाता है तर जाते है तो दुंदकारी का इसलिए पिंडदान वहाँ पे नहीं हो पाया और इधर श्रीमत भागवत का महत्व इतना है कि कोई गोत्र की आवशक्ता नहीं किसी बात की आवशक्ता नहीं अगर आपने कथा श्रवण करी है तो आपको उतना ही फल मिलेगा जितना किसी अन्य संकल्प लेने वाले को मिल रहा है लेकिन शर्ट एक है शर्ट ये है कि अंदर बाहर से काईन वाचा मन सेंद्री आपको अंदर बाहर से और बाहर से शुद्ध होना होगा सात दिन ये ठाकुर जी गैरंटी ले रहे है इस बात की कि अगर साथ दिन कोई किसी भी संकल्प किसी भी कामना से कथा को सुन ले कथा की सारी शर्टें पूरी करते हुए शर्ट क्या है वक्ता के पहले आकर श्रोता बैठे कथा आरती से पहले ना जाए और नीद और मन पे कंट्रोल दो चीज नीद आने ना पाए और मन कहीं जाने ना पाए आप देखिए जो संकल्प आप मन में करके बैठे हैं वो जरूर पुरा होगा जिन लोगों ने संकल्प नहीं लिया है वो भी ये है श्रीमत भागवत का महत्व बोलिये श्रीमत भागवत महा पुरान की जय और इस प्रकार से जब गोकर्ण जी महराज को पता चला उन्होंने पिंडदान किया गया में लोट कर अपने घर आए अपने घर के आंगन में सो रहे थे गोकर्ण महराज जी कि तभी उन्होंने देखा कि एक प्रेत कभी भैस बन जाता है कभी भेड बन जाता है और मुँ से उसके आवाज नहीं निकल रही उस प्रेत के गोकर्ण जी ने जल लिया हाथ में मंत्र फूका और उस पे डाला तो वो बोल पाया गोकर्ण जी ने पूछा कि तुम कौन हो उसने बोला मैं तुम्हारा भ्राता तुम्हारा भाई धुंदकारी हूं गोकर्ण जी ने का अरे मैंने तो तुम्हारा पिंडदान कर दिया था तुम अभी तक जीवित हो प्रेत ही योनी में हो उसने का ऐसे सो पिंड़दान कर दो मेरे जैसा एक नमबर का प्रेथ कुछ नहीं होने वाला मेरा ऐसे मैंने इतने पाप किये गोकण जी महराज ने सोचा अब क्या करूँ सबसे आखरी बात तो यहीं पताती कि गया जी में पिंड़दान कर दो सूर्य भगवान को सूर्य नरायन से प्रातना करी सूर्य नरायन ने बताया कि शीमत भागवत कथा का आयूजन करूँ कथा सुनाओ इसे और इसको जरूर मुप्ती मिलेगी सूर्य देव आज भी कल्यूग में प्रत्यक्ष नरायन है प्रत्यक्ष देव माने जाते हैं सूर्य देव सूर्य भगवान जी ने हर जगा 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 आप देखेंगे कथा में बहुत सहायता करी है बक्तों की तो यहां पे भी सूर्य भगवान ने गोकन जी को बताया और फिर गोकन जी ने कथा का आयोजन किया और क्योंकि प्रेद योनी है दुंदकारी की तो आप लोग जैसे बैठे ऐसे दुंदकारी बैठ नहीं सकता था क्योंकि वो वायू रूप हो चुका था शरीर नहीं था इस थूल तो साथ गाट के बास में दुंदकारी ने अपनी जगा बनाई और वहां बैठ कर दुंदकारी ने तलीन तासे और आप क्या कभी कल्पना कर सकते हैं कि दुंदकारी के मन में क्या चल रहा होगा केवल एक ही बात कथा के हर शक्त में केवल एक ही बात चल रही होगी कि इस शरीर से मुझे मुक्ती मिले प्रभू इस शरीर से मुझे मुक्ती मिले इस भाव से जब दुंदकारी ने साथ दिन कथा सुनी पहले दिन पहली ग्रंती दूसरे दिन दूसरी और ऐसे करते सात दिन में सातों गाठे फट गई और धुन्दकारी एक चतुर भुज स्वरूप में पितांबर ओड़े भगवान के चतुर भुज स्वरूप में प्रकट हुआ और गोकर्ण जी को प्रणाम किया कि आपकी वज़े से मुझे ये देह प्राप्त हुई और उस प्रेत योनी से छुटकारा मिला और इधर एक बात हुई एक आश्चर हुआ कि केवल जो विमान आया वो केवल धुन्दकारी के लिए आया इतने सारी लोग कथा सुन रहे हैं लेकिन जो विमान आया वो केवल दुंदकारी के लिए रिश्यों ने पूछा ऐसा क्यों? यहां तक की गोकडजी ने पूछा ऐसा कैसे महराज? कथा तो सब सुन रहे हैं जानते हैं उत्तर क्या मिला? उत्तर मिला वर्शा तो हो रही है वर्शा बराबर हो रही है वर्षा में कमी नहीं है लेकिन कीचड में मिट्टी में गिर रही है वर्षा तो कीचड बन रही है साप के मुँ में गिर रही है वही वर्षा का जल जहर बन रहा है वही वर्षा का जल गंगा जी में गिर रहा है गंगा जल बन रहा है वही वर्षा का जल सीप में गिर रहा है तो मोती बन रहा है वर्षा वही है तात्पर क्या हुआ तात्पर ये कि हम पात्र कैसे है जैसे हम पात्र है वर्षा का जल वहाँ वहाँ गिर रहा है और हमारी पात्रता के अनुसार हमें फल मिल रहा है हमारे उद्देश के हिसाब से हमें फल मिल रहा है तो उद्देश का बहुत बढ़ा महत्व है इसलिए तीन सेकेंड आप लोग अपने मन में हम अभी रुकेंगे तीन सेकेंड आप लोग अपने मन के उद्देश को सुधार लीजिए अपने मन में देखिए कि हम किस उद्देश्य से यहां आए हैं क्या मेरा उद्देश्य कथा सुनना है इसके अतिरिक्त यदि मेरा कोई उद्देश्य है तो तीन सेकेंड हम दे रहे हैं आपको अपने अपने मन में उद्देश्य सुधार लीजिए अपने उद्देश्ची को केवल यही रखिए कि हमें कथा को श्रवन करना है हे ठाकूर हमें वो शक्ती दीजिए कि जो रस इसमें है वो मैं पी सकूँ जैसे धुंदकारी ने पिया और आपको वही फल मिलेगा तो जब इस प्रकार का उत्तर मिला गोकर्ण जी को तो गोकर्ण जी ने कहा मैं फिर से आयोजन करूंगा कथा का और फिर से ये सब लोग आएंगे और फिर से अपना सब उद्देश्य सुधार के बैठेंगे और कथा को तलीनता से सुनेंगे और वैसा ही हुआ गोकर्ण जी ने फिर से कथा कही और इस बार पूरे ग्राम वासियों को लेने के लिए विमान आया है उपर से बोल ये श्वीमत भागवत महापुरान की जै और दुन्दकारी ने हाथ जोड़ कर कैसे और सबी ग्राम वासियों ने हाथ जोड़ कर गोकर्ण जी का अभार जानते कैसे प्रकट किया ऐसे हरी कथा सुनाने वाले तुम को लाखो प्रणा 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 हमें भूल रही थी हमें भूल रही थी बन में बल खो बैठी थी दन में हो राहे बताने वाले तुम को ला कुपणा हर की कता सुनाने वाले हर की कता सुनाने वाले तुम को ला को ला को ला को ला को ला लाहो तियम के गाला, हमें गर्विष का प्याला, जा रहे तियम के गाला, वो सुधा फिलाने वाले हर की कथा सुनाने वाले, हर की कथा सुनाने वाले, तुम को लाखो प्यडा, तुम को लाखो प्यडा तुम को प्यादा जाए तुम को लाखो प्यादा हम पार तिरा क्या पावे, बस सीस जुकाए गावे हम पार तिरा क्या पावे, बस सीस जुकाए गावे ओ प्रे मिल्टाने वाले, तुम को लाखो प्यडा, तुम को लाख में हर की गठा सुनाने वाले तुम्पला खोंपडा हर की गठा सुनाने वाले तुम्पला खोंपडा की गठा सुनाने वाले तुम्पला खोंपडा तुम्प घट घट अंतर आमी हम अत्त और अग्यानी हरी दर्स कराने वाले तुम्पला खोंपडा हर की गठा सुनाने वाले तुम्पला खोंपडा हर की गठा सुनाने वाले तुम्पला खोंपडा कुपला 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 कुपल से दुन्दकारी का उद्धार हुआ तो यहाँ पे यह सिद्ध हो गया कि पापी से पापी मनुश्यों का भी श्रीमत भागवत कथा उद्धार कर सकती है सुर नर और मुनी तीनों का उद्धार कर सकती है श्रीमत भागवत कथा जब इतना महत्व सुना कि जब महराज इतना बता दिया तो ये भी बता दो कि अगर करना चाहे श्रीमत भागवत तो कैसे करें नियम क्या है तो सनकादिक रिशी बोले कि पाँच बाते ध्यान रखो पहली सबसे पहला जो हमारे अंदर भी प्रश्णा आता है कि मराज खर्चा कितना आएगा श्रीमत भागवत कथा का मन तो बहुत है करवाने का लेकिन खर्चा कितना होगा तो विवाहे या जैसे विवाह में बेटी के खर्च का कोई आंकलन नहीं है आपकी सामर्थ्य आपकी जितनी श्रद्धा सामर्थ्य है उसके हिसाब से ही आप अपनी बेटी का विवाह करते हैं वैसे ही श्रीमत भागवत कथा का अपनी सामर्थ के अनुसार अपने और अपने ठाकुर के बीच में किसी दूसरे को मताने दीजिए अपने और अपने ठाकुर के प्रेम के बीच में जो आपकी सामर्त्य हो उसकी अनुसार आयोजन करना चाहिए अच्छा दूसरी बात वक्ता का चयन बहुत ध्यान से करना चाहिए जो वैश्नव हो वैश्नव अगर हम संक्षेप में कहें तो जैसे जिनको देख कर ठाकुर की याद आ जाए वो है वैश्नव हम ऐसे तो संसार में भूले रहते हैं नजर पड़ी चंदन तिलक माला कंठी ठाकुर की याद आ गई अहाँ ये उनके है जिनको देख के ठाकुर की याद आ जाए वो वैश्नव वक्ता संशय चिद्रा होना चाहिए आपके अंदर अगर कोई प्रश्न है संशय है तो उसका शमन कर सके शास्त्रग्य होना चाहिए तीसरी बात बताई की खान पान में पुछा तो पहले तो कहा की निराहार रहना चाहिए साथ दिन बिल्कुल बिना खाए पिये अब तो कह दिया की अगर आपने ऐसा बताया तो सुन चुके कथा कल्यूग के लोग सत्यूग थोड़े न है तो बोले अच्छा अच्छा कोई बात नहीं घी पी के रहो ग्रतब पानम सातो दिन घी पियो अरे इतनी गर्मी में घी रोटी में तो डाइजेस्ट नहीं होगा पीने की बात कर रहे अच्छा अच्छा कोई बात नहीं तो पयो पानम दूद पयो दूद पीजी सिर्थ केवल दूद पी कर रहे है दूद भी डॉक्टर ने मना किया है मोटापा बढ़ जाएगा दूद से ये भी नहीं होगा महराज और सरल करिये अच्छा तो फलाहार लेके रहे अरे फलाहार रहे तो इतना आयोजन में शक्ती भी जाएगी कमजोरी आ जाएगी महराज सुन्डे तीन घंटे कता क्या से बैठेंगे हम सब घर के काम भी है अच्छा अच्छा फलाहार नहीं तो फुलाहार लीजिए पूराहार करिए जितनी बार खाना हो उतनी बार खाईए बस कथा के बीच में सोईए मत इतना मत खा लीजिए कि कथा में नीद आने लगे उतना खाके आईए कि कथा में बैठ सके शुदा देवी आपको सताएं नहीं और इस प्रकार से छूट देते हुए उन्होंने कहा कि ये तो हो गई खाने का नियम तीन नियम हो गए चौथा नियम है कथा के समाप्ती पे बारा ब्रामणों का भोजन करवाईए और सबसे उत्तम, सबसे मुख्य और सबसे मधुर नियम जो है कथा का कि श्रीमत भागवत में जितनी बार हो सके भगवान की जैकारा भगवान का कीर्टन और राधे राधे ये जितनी बार हो सके बोलिए झाल